आप सबका हमारे चैनल श्रीम अधुम रामेड़ीस पर स्वागत है इस वीडियो में हम आपको कर्च मुक्ति से यदि आप कर्च तले दबे हो काफी कोशिश कर रहे हैं तो भी आपका कर्च उतर नहीं पा रहा हो तो उसके हम उपाये बताएंगे ताकि माता दुर्गा से आप आशिरवाद प्राप्त कर सकें तो आसान ही उपाये बताऊंगा हलंकि इसमें एक ही उपाये बताऊंगा और आप कोई भी special product tomja.com या shivago.com से प्राप्त कर ले Genuine Authentic Lab Certified और साथ में अभी मंतरत भी देखिए यह जो उपाये हम आपको बताने जा रहा है इसमें ज़्यादा कर्ष नहीं होगा फिर भी यह चार सो पाट सो लुपे कर्ष होंगे आपके पर रिजल्ट आपको 100% मिलेगा कर्ष मुक्ति का एक आसान उपाय है वह यह है कि देखिए ना बरात्री में आप घट अस्थापना करते हैं तो बहुत अच्छी बात है बहुत लोग घट अस्थापना नहीं भी करते हैं तो एक दीपक जला लीजेगा संकल्प ले लीजेगा कि इस मक्सद से आप यह कार करने जा रहे हैं गट स्थापने यह दी नहीं करते तो माता दुर्गा के सामने आप बैठ जाएगा फोटो यह मुर्थी वगर कुछ भी रख्या या तो फोटो यह तो मुर्थी यह जो भी आपको रखना उसके बाद रोजाना की काम होगा आपका पूरे नौ के नौ दिन मतलब पंदर तारिक से लिके नौ दिन तो 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 पंदर अक्टूबर से 23 अक्टूबर तक नवरात्री के दौरान सूरज डूबने के पश्याग तो 21 गुलाब के फूल 21 गुलाब के फूल रोज लगेंगे आपको सवा किलो साबूत लाल मसूर का दल ये भी आपको रोज लगेगा कपड़ी में बांद कर माता के सामने रखकर घी का दीबक जलाकर रोजाना आपको एक मंतर पढ़ना है ओम एम रिम क्लिम चामुणडाय विच्छे इस मंतर को 108 दफा आप रुद्राक्ष की माला पर किजिए या अस्वाटिक की माला पर किजिए रोज पूजा समाप्त होने के बाद आप अपने ऊपर से साथ बार इसको बाहर दीजिए और आप किसी को भी दान दे दीजिए निमेत रूप से करना है आपको रुजाना जब आप बार लेंगे तो दान देने जाने से पहले माता से आप कर्श मुक्ति की प्रात्ना करेंगे और आप देखेंगे कि आपके सारे चीजिए आपके साथ अच्छी होती चली जा रही है और कर्ज से आपको मुक्ति मिल गया तो आप कोई भी स्पीशल प्रोड़क्ट रोग